जब भी हम अपने सपने के करीब जाने लगते हैं ना, तो हमसे जुड़े हुए लोग, चाहे वो दोस्त हो, चाहे वो हमसे जुड़े हुआ कोई भी इंसान हो, वो आपको पीछे खींचने की, आपकी टांग खींचने की कोशिश करता है। क्योंकि हर कोई नहीं चाहता, आपके माँ बाप और आपके गुरु के अलावा कोई इंसान नहीं चाहता कि आप लाइफ में सक्सेस। देखिएगा, कभी भी आप लाइफ में सक्सेस होते हो, सबसे ज़्यादा दुख होता है ना, वो आपके दोस्त को होता है। मैं नहीं कहता हूँ कि वो गलत तरीके से दोस्त को इसलिए भी होता है, यार इसका हो गया मैं रह गया। या आपके कई जो खास होते हैं ना, जो दिखावटीपन में आपके अपने दिखते हैं, सबसे ज़्यादा दुखी उन्हीं को होता है। तो अगर आप भी उस कगार पर खड़े हैं ना, क्योंकि ये वैकेंसी वो वैकेंसी है जो पशु परिचर जो टेंथ पास करके कहीं ना कहीं बेचारे अपने काम के अंदर इतने परेशान थे कि ये प्राइवेट सेक्टर से परेशान हो चुके, तो वही तो इस एग्ज़ाम को देने के लिए आए थे ना, उन्होंने फॉर्म लगाया था ना। इसके बाद अभी दो महीने पहले इसका सिलेबस के अंदर चेंजेस हुए, वो चीज़ें, वो घबराहट, सब कुछ आपके सामने है, लेकिन आप किसी को बता नहीं सकते। मैं ये वीडियो एज ए टीचर नहीं बना रहा हूँ, मैं as a friend, as a family member आपको ये वीडियो बना रहा हूँ। आपकी जहाँ इच्छा हो, जैसे करनी हो वैसे पढ़िएगा, वहाँ से पढ़िएगा, लेकिन मेरी कुछ बातें ज़रूर सुन लीजिएगा। पशु परिचर भर्ती के अंदर अभी आगामी साठ दिन बचे हैं। ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ आप लोगों के लिए ट्वेंटी फिफ्थ सेप्टेम्बर को। इसके बाद में पाँच दिन अगर ये मानूँ, ठीक है, और दिसंबर के तो दिन भूल जाओ, इस तरीके से टोटली अगर मैं बात करूँ सिक्सटी फाइव डेज होते हैं, लेकिन अब मैं बात करूँ आपको सिक्सटी डेज के अकॉर्डिंग अगर बात करूँ तो क्या हम साठ दिन में भी ये एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं? मैं आगे कुछ बताऊँ इससे पहले एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए सिर्फ पढ़ना ही ज़रूरी नहीं होता है, मेन चीज़ होता है एक सही गाइडेंस, ठीक है। पढ़ते सभी और पढ़ाते सभी, मैंने आपको ये बात पहले भी बोली है, ठीक है। लोग बारह-बारह घंटे पढ़ते होंगे लेकिन फिर भी उनका सिलेक्शन नहीं होता है। अगर आप तीन घंटे भी पढ़ते हो लेकिन एक स्ट्रेटेजी के साथ पढ़ते हो तो आपका सिलेक्शन होगा। ये आप खुद कॉन्फिडेंट होना पड़ेगा खुद पे, और सामने वाले अपने गुरु से जिनसे साथ जुड़े हुए हैं उन पे विश्वास होना ज़रूरी है। और जो चीज़ें आप पढ़ रहे हो उन्हीं से आपको पता चलेगा कि आप सिलेक्शन के कितने नज़दीक हैं। साठ दिन में क्या तैयारी कर सकते हैं कि हाँ बिल्कुल आप साठ दिन में तैयारी कर सकते हो। सर आपने यहाँ ऐसा क्यों लिखा है एक सौ पचास में से एक सौ पैंतीस, ये क्या चक्कर है? आपको जगह जगह जाकर के बताया जा रहा है कि एक सौ पचास में से एक सौ पैंतीस कट ऑफ जाएगी। तो इसके लिए एक Safe-Score का मैंने एक अलग से वीडियो बनाया, वो जाकर के देख लीजिएगा। इसके बाद में वो वीडियो भी आपको यूट्यूब के ऊपर ही मिल जाएगा। तो वो मैं आपको Safe-Score को लेकर के अलग बात करूँगा। लेकिन ओवरऑल हम क्या प्लान करें, क्या डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चन कोई भी बच्चा कर सकता है? तो अगर आप ये सोच करके चलते हो ना, पहले तो मैं टारगेट की बात कर लूँ कि हमें क्या करना है, क्या डेढ़ सौ क्वेश्चन कोई करेगा? तो आप डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चन की तैयारी मत कीजिए, ठीक है। कोई कुछ इस पे कटाक्ष भी कर सकता है, कुछ भी बोल सकता है। डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चन तो कोई माइका लाल नहीं कर सकता। या कई लोग बोलते हैं ना कि हूबहू पेपर यहीं से छपेगा, पेपर ही हम बनाते हैं, ये सब चीज़ें होती है ना, तो वो भी आपको पता चल जाए। फिर तो rssb बोर्ड वहीं से पेपर बनवा करके ले जाएगा, ठीक है। ये लोग जब पेपर आता है ना उसके बाद में दिखाई नहीं देते हैं।
ठीक है। तो इसलिए कह रहा हूँ पेपर हमेशा बोर्ड ही बनाएगा, हूबहू कहीं से नहीं छपेगा। अगर हूबहू छपता तो फिर 150 के 150 क्वेश्चन छप जाने चाहिए, ये तो बोले जाते हूबहू। तो पहले तो इन चीज़ों से दूर रहिए, हकीकत क्या है उसको समझिएगा। दूसरी बात, मैथ और साइंस का रोल कितना रहेगा। जिन बच्चों को जो टेंथ पास करके जो बच्चा आया है, जो अगर उसकी अच्छी मैथ साइंस होती तो वो मैथ अच्छी होती तो कहीं ना कहीं और पढ़ाई करता। इसी वजह से कईयों ने पढ़ाई छोड़ी होगी, कईयों का गैप लग चुका है। अब उनको अगर डराया जाएगा कि मैथ नहीं आएगी तो ये एग्जाम भी पास नहीं कर सकता, तो इसका जवाब भी आपको मिलेगा। आप विदाउट मैथ साइंस भी, यानी कि मैं ये कह रहा हूँ कि मैं पंद्रह क्वेश्चन, बारह से पंद्रह क्वेश्चन अगर मैं आपको मैथ साइंस के लेकर के चलता हूँ ना लाडलो, तो आप इसके बिना भी है ना, ये इसके बिना भी आप इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपका गैप लग गया, पढ़ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पढ़ाए ठीक है तो इसके बिना भी आप पास कर सकते हैं। तो आप एक बार 135 की तैयारी करो। अब कोई बोलेंगे 135 की तैयारी करेगा तो इतने आएंगे, भाई 135 कट ऑफ जाएगी क्या, ठीक है। अगर सही तरीके से पेपर होता तो चांस ही नहीं है। फर्जीवाड़ा जैसे आज तक राजस्थान में होता आया, अगर वैसा होता तो फिर तो 140 के 148 भी कम है। तो उस चीज़ को समझ करके चलिएगा। मैं सारी चीज़ों को लेकर बात करूँ, 60 दिन में आप कैसे तैयारी कर सकते हो, किस तरीके से आप पैटर्न को फॉलो कर सकते हो, ये सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बता करके चलता हूँ। क्लियर है गाइस? ध्यान से देख करके चलिएगा, जहाँ पे भी आपको दिक्कत भी लगे तो वो चीज़ आप पूछते जाइएगा। आपको पता है अच्छे से कि पशु परिचर की जो आपकी एग्ज़ाम लगने वाली है, ठीक है, जो आपकी एग्ज़ाम लगने वाली है, इसके अंदर पहले आपके दो पेपर आते थे, ये अच्छे से पता है कि पहले आपके Part-A और पार्ट बी ये दो आते थे, इसके अंदर आपका 105 और आपका 45 का था। अभी ये जो मामला है ना लाडलो, ये मामला आपको अच्छे से पता है, ये मामला पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है। अब ये मामला ख़त्म हो चुका है। अब टोटल आपका जो लगेगा सिर्फ आपको एक ही पेपर यानी कि एक ही तरीके से आएगा। मिक्स में टोटल आपके अगर मैं बात करूं तो टोटल आपके 150 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब इन 150 क्वेश्चंस में से हमें समझना है कि कहाँ से कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, क्योंकि 1/4 आपकी माइनस मार्किंग भी होनी है, तो इसमें से कैसे बच करके जा सकते हैं। तो पहले हम इसको समझ करके चलते हैं कि आपके 150 का क्राइटेरिया कैसे लेकर के चलना है। 150 जो आपके प्रश्न है ना लाडलो, इसमें से आपको एक एक चीज़ समझ करके चलनी कि इसमें मेन रोल किसका। आपका जो राजस्थान जीके है, समझ करके चलिएगा, राजस्थान जीके का जो पोर्शन है ना, ये आपको 75 से 80 क्वेश्चन दिलाएगा। Safe-Score को लेकर के मैं अलग Video बनाऊंगा, लेकिन मैं पहले भी बता चुका हूं, लेकिन फिर भी आप एक बार समझिएगा। राजस्थान जी के इतना है। उसके बाद में करंट अफेयर, मैं आपको पहले से बोलता आया हूं कि करंट अफेयर इसमें राजस्थान, ठीक है, Rajasthan plus India, Rajasthan plus India. अब एक लोग, कई लोग ज्ञानी देने, ज्ञान देने आएंगे, यहाँ पे मैं आपको इंटरनेशनल भी लिखूंगा तो बोलेंगे इंटरनेशनल तो है ही नहीं। वो मैं आपको पहले भी समझा चुका हूँ, एक Video डाल रखा है उसको जाकर के देखिए। मान लीजिए अभी अगर मैं बात करूँ किसी को भी अवनी लेखरा की बात करूँ तो अवनी लेखरा कहाँ से संबंधित है? राजस्थान की है अवनी लेखरा। लेकिन अवनी लेखरा ने अभी गोल्ड मेडल कहाँ से जीता है, ठीक है, सिल्वर मेडल कहाँ से जीता है, कोई भी चीज़ आती। भक्ति शर्मा की बात करूँ, भक्ति शर्मा उदयपुर राजस्थान की है, लेकिन इन्होंने जो है मेडल कहाँ पे जीता है, तो वो खेल कहाँ पर हुआ था, तो वो इंटरनेशनल हुआ या नहीं हुआ। कुछ लोग होते हैं जो ज़्यादा ज्ञान छांटने की कोशिश करते हैं लेकिन ये चीज़ पे ध्यान नहीं देते, इसलिए मारे जाओगे। यही चीज़ें जो आपको अलग करेगी। और इंटरनेशनल, ठीक है, इस टाइप का इंटरनेशनल आएगा, इसलिए आपको कह रहा हूँ। तो यहाँ पे अभी मान लीजिए भजन लाल जी जापान जा कर के आए थे, है तो राजस्थान के ही ना, जापान में वो किस समझौते के लिए या फिर किस प्रोग्राम के लिए गए थे, वो चीज़ बताइए, इंटरनेशनल हुआ या नहीं हुआ? क्या ये चीज़ नहीं पढ़ोगे क्या आप? आ रही है मेरी बात समझ में? यहाँ से आपको ज़्यादा भी नहीं तो 20 से 22 क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने को मिलेगा। आप समझ लीजिए कि 100 का यहाँ पे आपका क्राइटेरिया पूरा हो चुका है इन दोनों से, ठीक है। अब अगर मैं थोड़ी सी आगे चल करके बात करूँ ना लाडलो, इसको समझ कर ही चलेगा, आपकी मर्जी, आपको जहाँ जिसकी माननी हो जैसे पढ़ना हो वैसे पढ़िएगा। तीसरे नंबर पे अगर मैं बात करूँ ना तो इसको समझ करके चलिएगा। 100 नंबर का मैटर मैं आपको बता चुका हूँ। आपका 32 से 35 क्वेश्चन जो पशु परिचर वाला, ठीक है, पशु परिचर विज्ञान है ना, उसकी बात कर रहा हूँ, पशु परिचर साइंस या पशु परिचर वाला जो पोर्शन है ना आपका पार्ट बी वाला जो अभी मिक्स कर दिया गया है, ठीक है, उसकी अगर मैं बात करूँ ना, उस सब्जेक्ट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको 32 से 35 क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेंगे। 32 से 35 क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे। अब आपको होगा कि सर हम नए वाले सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़े या पुराना वाला नहीं पढ़ना है क्या? पुराना वाला भी आपको पढ़ करके चलना है, क्योंकि बोर्ड ने जो चीज़ें आज तक राजस्थान बोर्ड ने सिलेबस के अकॉर्डिंग पेपर दिया है क्या, तो कुछ एक्स्ट्रा पढ़ करके ज़रूर चलिएगा। यहाँ से आपको 32 से 35, कोई बोले मैं 35 के 35 कर दूंगा, हवा में मत उड़ो, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता है। तो आपको भी पता है हर पेपर का एक लेवल होता है। 32 से 35 क्वेश्चन यहाँ पे। चौथा नंबर आता है आपका मैथ प्लस साइंस का। अब आप बोलेंगे सर साइंस और मैथ के आप कम कैसे बता रहे हो, क्योंकि साइंस का पोर्शन जो पशु परिचर के साथ है वो ऑलरेडी यहाँ कवर हो चुका है, इसलिए मैं साइंस का पोर्शन कम बता रहा हूँ। तो मैं आठ प्लस सात के हिसाब से, ठीक है, राउंड फिगर के अंदर यहाँ बारह से पंद्रह क्वेश्चन आपको मैथ साइंस से आते हैं। इनमें से आप नॉर्मली भी आपने मैथ पढ़ी है, अगर आपको ज़्यादा नहीं भी आ रही है तो भी आप इनमें से अगर आपके आठ दस क्वेश्चन आते हैं, दो तीन क्वेश्चन तो आप कर सकते हो। लेकिन बेसिक है, एल सी एम है, एल सी एफ है, ठीक है, एवरेज है, ठीक है, कम इंटरेस्ट है, ये सब चीज़ें आप नॉर्मली भी कर सकते हो, किसी भी बुक से भी कर सकते हो। ये चीज़ें आपका टोटल क्राइटेरिया अगर मैं बात करूँ तो 150 क्वेश्चंस का है, ठीक है। इन 150 क्वेश्चंस को अब आप कैसे कवर कर सकते हो, ये चीज़ आपको सोच करके चलनी है कि अगले 60 दिन में मैं कितने घंटे स्टडी करूँ 60 डेज के अंदर कि मैं इसको कवर कर सकता हूँ। देखिए राजस्थान जी के आप शुरू से पढ़ते आए हो, लेकिन राजस्थान जी के अब आप अगर ऐसे सोच करके चलोगे ना कि मैं इतने सारे Video देख लूँ, आप देखिए कहीं से भी अगर आप Video क्लास से जुड़ते हो तो आपको हज़ारों Video, सैकड़ों Video मिल जाते हैं जिसको आप कोर्स ही कंप्लीट नहीं कर पाते हो। तो अगर आप प्रॉपर तरीके से एक स्ट्रेटजी के साथ किस Exam में क्या पूछा जाता है, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, टेंथ लेवल के Exam है, कैसे क्या होता है, तो मैं आपको पहले भी इस चीज़ को लेकर के बता दूं, एक बुक है जिसका सॉल्यूशन भी मैंने आपको यूट्यूब के ऊपर भी करवा रहा हूं और मैंने कई पार्ट इसके करवा दिए। ये पशु परिचर की बुक है, इसका आप लेवल देखिएगा और इसकी मैंने जो क्लास बना रखी है यूट्यूब पे जाकर के आप देख लीजिएगा, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। और ये बुक मंगाना चाहे तो इसका लिंक आपको Umesh Sharma Academy पे मिल जाएगा। मैं इसके प्रमोशन के लिए नहीं, आप कहीं भी पढ़िए, लेकिन मैं आपको लेवल बता रहा हूँ कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। राजस्थान जीके को और करंट अफेयर को अपनी मजबूती बना लो। ये पशु परिचर वाला पोर्शन तो हर कोई बच्चा इसके पीछे लगा हुआ है। आप जिस चीज़ के पीछे लगे हो ना उसका पोर्शन, कई बार ऐसे होता है कि हम उन लोगों को अहमियत दे रहे होते हैं जिनकी हमारी लाइफ में जीरो के प्रतिशत भी जगह नहीं है, लेकिन हम उनके पीछे में अपनी लाइफ को ख़राब कर रहे होते हैं। इसलिए यहाँ पे इसको पढ़िए, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, इसमें भी अपना बेस्ट दीजिए, लेकिन मेन चीज़ आपको राजस्थान जी के और करंट अफेयर के ऊपर फोकस करना है, ठीक है। इसके अंदर आप मैथ साइंस अगर आपको नहीं आती, मैं ये कह रहा हूँ कि नहीं भी आती तो नई चीज़ में हाथ मत डालिए, जितनी चीज़ आती है आप उतना करके चलिए, ठीक है। मान लीजिए आप कहीं वर्क कर रहे थे, गैप लग चुका है, मैथ साइंस नहीं आ रही, आपको कोई ऐसे डरा रहा है कि मैथ साइंस नहीं आएगी आपको तो आप एग्जाम पास नहीं करेंगे। मैं कह रहा हूँ ना, आप ये सोच लो 150 में से मेरे को पेपर 135 का देना, 135 में से ये कोशिश करो कि मुझे कम से कम 135 में से 110 115 क्वेश्चन सही करने, कोशिश करो। कट ऑफ के लिए अलग से मैं Video बताऊंगा, उसमें सारी चीज़ें आपको समझा करके चलूँगा। 60 दिन में भी क्या सर तैयारी हो सकती है? मैं कह रहा हूँ कि करने वाला है ना वो 30 दिन में भी बहुत अच्छे तैयारी है, लेकिन एक स्ट्रेटेजी के साथ कि आपको एक चीज़ होती है कि आपको अलग अलग चीज़ किताबें Video देखने के बाद उसमें चीज़ें छांटनी होती है। एक होता है प्रॉपर आपको चीज़ें तैयार करके मिले, सिर्फ आपको पढ़ना है। 60 दिन के अंदर प्रॉपर तरीके से आप टारगेट बनाइए कि मुझे, ठीक है, अगर आप 8 घंटे भी पढ़ाई करते हो ना तो मुझे 4 घंटे जीके को देना, ठीक है, 2 घंटे यहाँ देना, 4 2 6, 1 घंटे यहाँ देना 7 और 1 घंटा यहाँ देना 8। इस तरीके से अगर आपके पास और टाइम है तो बाकी फिर टाइम एक एक घंटा यहाँ बढ़ा दीजिए। अगर 8 से 10 घंटे आप स्टडी करते हो, सर मैं 5-6 घंटे करता हूँ, यहाँ कम से कम 2 घंटे, यहाँ 1 घंटा और एक एक घंटा यहाँ पर, इस तरीके से एक टारगेट करके चलिए। और अगर आपको आप जॉब के साथ भी पढ़ाई कर रहे हो तो अगर आपको एक ट्रस्ट है तो प्रॉपर तरीके से इसी एग्जाम के अकॉर्डिंग एक पशु परिचर का पूरा पोर्शन इसमें Part-A वाला और पार्ट बी वाला जो एक हो चुका है ना, ये पूरा इसमें कवर्ड होगा, ठीक है। और इसी के साथ इसमें Test Series भी आपको मिल जाएगी जो कि एक मिनिमम प्राइस के अंदर आपको अवेलेबल है। आप चाहें तो इसके अंदर है, यहाँ पे आपको ये कोर्स वैसे आपको चौदह सौ निन्यानवे रुपये का शो होगा, लेकिन आप चाहें तो इसमें एक कूपन कोड भी लगा सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर एक कूपन कोड लगा लीजिएगा जिससे आपको ये कोर्स ग्यारह सौ निन्यानवे रुपये में ही मिल जाएगा, यानी कि आपको 30 से 35% की छूट मिल जाएगी। यहाँ पे आप एक कूपन लगा लीजिएगा एग्ज़ाम थ्री फाइव, ये कूपन लगा लीजिएगा, ये कोर्स आपको मिनिमम प्राइस के अंदर अवेलेबल हो जाएगा। जिसके अंदर एक इसके अंदर जो करंट अफेयर है ना, एक बार डेमो क्लास जरूर देखिएगा जा करके, करंट अफेयर आपको किस तरीके से करवाई गई, एक बार मेरे कहने से डेमो क्लास देखिएगा, आपको पता चल जाएगा कि हम भीड़ से अलग कैसे निकल सकते हैं, भेड़ चाल से अलग कैसे नहीं। इसके अंदर आपको करंट अफेयर है, Rajasthan India international live video course मिलेगा, बाकी सब्जेक्ट आपको एक Pdf पैटर्न में मिलेंगे, Test Series भी इसी के अंदर मिलेगी, अलग से Test Series भी देखना चाहो तो वो भी आप देख सकते हो, ठीक है गाइस। तो प्रॉपर तरीके से अगर आप चलना चाहते हो ना, ये कोर्स आपकी प्रॉपर हेल्प करेगा। इन शॉर्ट के अंदर आप चीज़ों को कैसे कवर कर सकते हो, ये सारी चीज़ें भी आपकी हेल्प करेगी।
बाकी पशु परिचर बुक का सोल्यूशन भी मैंने यूट्यूब पे करवा दिया है मैक्सिमम, वो भी जा कर के देख लीजिएगा। तो मैं बस इतना सा कह रहा हूँ घर के मेंबर के नाते कि कोई भी कैसे भी गुमराह करे, ये लास्ट टाइम अगर आप घबरा गए ना और अगर पीछे हट गए ना तो आप ज़िंदगी में कभी भी खुद को माफ़ नहीं कर पाओगे। इसलिए कह रहा हूँ एक सही गाइडेंस में, एक प्रॉपर तरीके से, एक सही थिंकिंग के साथ आगे बढ़िए। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा, अभी भी साठ दिन आप बहुत कुछ कर सकते। अगर आपको और भी कोई दिक्कत हो इसके रिगार्डिंग, अगर आपकी कभी कोई क्वेरी भी हो, ठीक है, कोई हेल्प चाहिए, आप मुझे इस नंबर पर double seven double three nine four three two four three पर आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। क्लियर है? आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। इसी के साथ में, ठीक है, यहाँ पे आपको इंस्टा आईडी भी है, अगर आप वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, उमेश अंडरस्कोर हियर. एक चीज़ ज़रूर बोलूँगा, अक्सर बोलते हैं कि सर आपका कोर्स सबसे कॉस्टली लग रहा होगा आपको, क्योंकि आपको 200, 500, 700 में कोर्स मिल जाता है, लेकिन वो क्या करें ना मारवाड़ी में कि महंगो रोवे एक बार और सस्तो रोवे बार बार। तो बथारी मर्जी है साहब, थाने खटे के करनो है, बस पढ़ाई करवा में लाग्या रीजो। अतरो सो खेबो चाहूँ सगला ने गुड लक। अदर स्टेट के बच्चे भी देख रहे हैं, अगर आपको इन चीज़ों की टेंशन, वो टेंशन आपकी दूर हो जाएगी। प्रॉपर तरीके से स्ट्रेटेजी के साथ एक तैयारी कीजिए। सभी को बेस्ट विशेष, जल्द मिलते हैं। अभी के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, टेलीग्राम ज्वाइन करना मत भूलिएगा, ठीक है। और यहाँ प्यारी सी स्माइल फेस पे रखिएगा और मुस्कुराते रहिएगा आप हमेशा। अभी के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद।